Class ninth exercise 3.1 जिसका थर्ड पार्ट है reduce the following into lowest form. Third part का पहला सवाल है p square minus hundred upon में पी प्लस टेन। सॉल्यूशन, अब इसको लोवेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। लोवेस्ट फॉर्म का मतलब है कि ऊपर नीचे दोनों के फैक्टर्स निकालेंगे, जो सेम फैक्टर होंगे उनको कैंसिल आउट करेंगे, बाकी जो बचेगा that is called lowest form. अब फैक्टर निकालने का तरीक़ेकार क्या है कि या तो कॉमन निकालेंगे या मिडिल टर्म करेंगे या कोई फार्मूला बनाएंगे। फार्मूला इसमें से a plus B का होल स्क्वायर या a minus B का होल स्क्वायर या difference formula a square minus b square बनेगा। तो इस सवाल में देखें ऊपर पी स्क्वायर माइनस हंड्रेड है, पी का स्क्वायर बना हुआ है और यहाँ से हम टेन का स्क्वायर बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा पी का स्क्वायर माइनस में टेन का स्क्वायर अपॉन में पी प्लस टेन। याद रहे जब दोनों के ऊपर अलग अलग स्क्वायर हो, बीच में माइनस की साइन हो, तो क्या करते हैं, ब्रैकेट के अंदर वालों को एक बार माइनस में रखेंगे, एक बार प्लस में रखेंगे, यानी difference formula a square minus b square बराबर है ए माइनस बी और ए प्लस बी के। पी माइनस में टेन और इसी वैल्यू को एक बार प्लस में रखेंगे, अपान में क्या है पी प्लस टेन। अब आप इस सवाल में देखें ऊपर और नीचे दोनों में से एक फैक्टर सेम है, पी प्लस टेन यहाँ पर भी है, पी प्लस टेन ऊपर भी है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, बाकी जो बचेगा that is called simplest form of question. इसी पार्ट का दूसरा सवाल है three a b minus three a square upon में थ्री ए स्क्वायर प्लस में six a b plus three a b square. अब क्या करेंगे, ऊपर आप देखें दोनों में से कुछ कॉमन नज़र आ रहा होगा आपको, दोनों में थ्री सेम है तो थ्री को कॉमन निकालेंगे और दोनों में ए भी है तो दोनों में से ए को कॉमन निकालेंगे। थ्री से थ्री कैंसिल होगा, ए से ए कैंसिल, बाकी बी बचेगा, और यहाँ थ्री से थ्री कैंसिल, ए स्क्वायर से एक ए कैंसिल होगा, बाकी एक ए बचेगा। और नीचे देखेंगे यहाँ पर थ्री, यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर थ्री, तीनों थ्री के टेबल में आते हैं तो यहाँ से थ्री कॉमन होगा, और तीनों में आप देखेंगे ए है तो तीनों में से ए भी कॉमन निकालेंगे। थ्री की टेबल में थ्री आता है वन टाइम और ए स्क्वायर से एक ए कैंसिल होगा, बाकी एक ए बचेगा। थ्री के टेबल में सिक्स आता है टू टाइम, ए से ए कैंसिल होगा, बाकी बी बचेगा। और इसी तरह प्लस की साइन थ्री के टेबल में थ्री आता है वन टाइम, ए से ए कैंसिल होगा, बाकी बचेगा बी स्क्वायर। याद रहे साइड में वन लिखा नहीं जाता, समझा जाता है, अगर लिख भी लेंगे कोई मसला नहीं है। और ये दोनों फैक्टर सेम है तो इनको कैंसिल आउट करेंगे, बाकी बचेगा बी माइनस ए अपॉन में ए प्लस में टू बी और प्लस में बी स्क्वायर। ये है इसका आंसर।
इसी पार्ट का तीसरा सवाल है ए माइनस बी अपॉन में a plus b into a square plus a b upon में two a square minus two b square. First factor a minus b upon में ए प्लस बी सेम रख देते हैं और इस फैक्टर में से देखेंगे कि ए कॉमन है। कॉमन का मतलब क्या है कि जो वैल्यू दोनों में सेम हो, यानी जो वेरिएबल दोनों में मौजूद हो उसमें से वो वेरिएबल बाहर निकालते हैं जिसकी पावर कम हो। तो यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी ए, दोनों में से कम पावर वाले वेरिएबल को हम बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद इसकी पावर इनकी पावर में से माइनस करेंगे। इसकी पावर वन है, इसकी पावर टू है, टू में से वन माइनस करें बाकी वन बचेगा और प्लस की साइन ए से ए कैंसिल होगा, बाकी बी बचेगा। और यहाँ देखिए दोनों में से टू कॉमन है, टू को बाहर निकालें, टू से टू कैंसिल होगा, बाकी बचेगा ए स्क्वायर और टू से टू कैंसिल, बाकी बचेगा बी स्क्वायर। ये a plus b, a plus b से कैंसिल होगा, बाकी यहाँ पर बचेगा ए माइनस बी और मल्टीप्लाई में ए अपान में टू। ये खुद एक फार्मूला है, इसका फार्मूला क्या है, इसकी जगह पर इसका फार्मूला लिखेंगे। इसका फार्मूला है ए माइनस बी और a plus b. A minus b से ए माइनस बी कैंसिल होगा, बाकी ऊपर बचेगा ए और अपान में two into a plus b. ये है इसका सिंपलेस्ट या lowest form. Question number four, x plus y का होल स्क्वायर माइनस में जेड स्क्वायर अपॉन में x plus y plus z. मैं एक बार सवाल को रिपीट कर देता हूँ। एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस में जेड का भी होल स्क्वायर बना देता हूँ और नीचे एक्स प्लस वाई प्लस में जेड। जब दो वैल्यूज़ के ऊपर अलग अलग स्क्वायर हो, बीच में माइनस की साइन हो, तो क्या करेंगे, फर्स्ट वैल्यू माइनस की साइन सेकंड वैल्यू, फिर फर्स्ट वैल्यू प्लस की साइन सेकंड वैल्यू, यानी difference formula a minus b और ए प्लस बी। आप कंपेयर करें, ए की जगह पर क्या लिखेंगे, फर्स्ट ब्रैकेट वाला, और बी की जगह पर सेकंड ब्रैकेट। फार्मूला है a square minus b square. A की जगह पर फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर वाला यानी एक्स प्लस वाई और बी की जगह पर क्या रखेंगे, सेकंड ब्रैकेट वाली वैल्यू जेड। ए की जगह पर एक्स प्लस वाई और बी की जगह पर जेड अपान में एक्स प्लस वाई प्लस में जेड, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो बचेगा that is called simplest form of this question. इसी पार्ट का पांचवा सवाल है m square minus six m into three m plus fifteen upon में टू एम माइनस में ट्वेल्व। अब इस ब्रैकेट में देखें दोनों में एम कॉमन है तो यहाँ से हम एम को कॉमन निकालेंगे। एम स्क्वायर से एम कैंसिल होगा, बाकी एम बचेगा, एम से एम कैंसिल होगा, बाकी सिक्स बचेगा। और इन दोनों में से देखें थ्री कॉमन है, थ्री को बाहर निकालें, थ्री से थ्री कैंसिल होगा, एम बचेगा। थ्री की टेबल में फिफ्टीन आता है फाइव टाइम।
अपॉन में देखें दोनों में से टू कॉमन है, टू के डबल में दोनों आते हैं तो टू से टू कैंसिल, बाकी बचेगा एम, और टू के डबल में ट्वेल्व आता है सिक्स टाइम। ये m minus six, m minus six से कैंसिल होगा, बाकी जो बचा है उनको मल्टीप्लाई की सूरत में रखेंगे। थ्री को एम से मल्टीप्लाई करें तो थ्री एम होगा और m minus sorry plus five upon में टू, ये मज़ीद सिंप्लीफाई नहीं होगा तो that is called lowest form of this question. इसी पार्ट का छठा सवाल है four t square minus thirty six t plus में एटी अपान में four t minus t square into five minus में टी। ऊपर वालों में से ओवरऑल देखेंगे फोर कॉमन है, फोर को बाहर निकालें, फोर की टेबल में फोर कैंसिल होगा, वन टाइम आता है, बाकी टी स्क्वायर बचेगा। और फोर की टेबल में थर्टी सिक्स आता है नाइन टाइम और फोर की टेबल में एटी आता है ट्वेंटी टाइम। अपान में इन दोनों में से देखेंगे टी कॉमन है, टी को बाहर निकालें, टी से टी कैंसिल, बाकी फोर बचेगा, टी स्क्वायर से टी कैंसिल होगा, बाकी एक टी बचेगा और दूसरी ब्रैकेट फाइव माइनस में टी सेम रखें। अब ये है क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करने के लिए हम मिडिल टर्म को ब्रेक करेंगे। इसकी मिडिल टर्म है नाइन टी, नाइन टी को इस तरह ब्रेक करेंगे, प्लस माइनस करें दोबारा नाइन टी बन जाए और मल्टीप्लाई करें तो फर्स्ट और लास्ट का प्रोडक्ट बन जाए। तो इसको हम किस तरह ब्रेक करेंगे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टी स्क्वायर, नाइन को मैं ब्रेक करूँगा फोर टी माइनस में फाइव टी और प्लस में ट्वेंटी सेम रहेगा, अपॉन में टी सेम और फोर माइनस टी और फाइव माइनस में टी। मिडिल टर्म ब्रेक करने के बाद ये दो वैल्यूज़ अलग करेंगे और ये दो वैल्यूज़ अलग, इन दोनों में से देखें टी कॉमन है, टी को बाहर निकालें, टी स्क्वायर से टी कैंसिल होगा, बाकी टी बचेगा, टी से टी कैंसिल, बाकी फोर बचेगा। और इन दोनों में से माइनस फाइव कॉमन है, फाइव से फाइव कैंसिल होगा, बाकी टी बचेगा, माइनस इंटू प्लस माइनस और फाइव के टेबल में ट्वेंटी आता है फोर टाइम, अपॉन में टी और फोर माइनस में टी और फाइव माइनस में टी सेम रखें। कॉमन निकालने के बाद जब दोनों ब्रैकेट सेम हो तो उसमें से एक ब्रैकेट कॉमन लेते हैं और जिनको बाहर निकाला है उनको हम दूसरी ब्रैकेट में अंदर रखेंगे। अपॉन में टी और फोर माइनस में टी और फाइव माइनस में टी। अब भी देखेंगे ऊपर और नीचे दोनों फैक्टर सेम नहीं है, थोड़ा सा फ़र्क है। क्या फ़र्क है कि नीचे फाइव माइनस टी है, ऊपर टी माइनस फाइव है, उलट है। यहाँ पर जो पॉजिटिव है ऊपर वो नेगेटिव है और जो यहाँ पर नेगेटिव है ऊपर पॉजिटिव है। इसी तरह इस ब्रैकेट में अब देखेंगे यही सेम चीज़ है। जब भी हम पॉजिटिव को नेगेटिव बनाना चाहें और नेगेटिव को पॉजिटिव बनाना चाहें तो माइनस को कॉमन निकालेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, माइनस को कॉमन निकालूंगा। माइनस कॉमन निकालने से क्या होगा, ये माइनस का फोर है प्लस का फोर होगा और ये टी प्लस का है तो माइनस का होगा। इसी तरह इन दोनों में भी मैं माइनस कॉमन निकालूंगा। माइनस कॉमन निकालने से क्या होगा कि माइनस का फाइव है प्लस हो जाएगा और प्लस का टी है तो माइनस का टी हो जाएगा। और इस माइनस को इस माइनस से क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा, बीच में मल्टीप्लाई की साइन रखनी होगी। और माइनस इन टू माइनस प्लस हो जाएगा। अगेन फिलहाल मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, इनको एज इट इज़ लिख रहा हूँ। अब ये four minus t, four minus t से कैंसिल होगा, five minus t, five minus t से कैंसिल होगा, बाकी माइनस इन टू माइनस क्या होगा प्लस, और फोर ऊपर सेम रहेगा और नीचे क्या है टी, ये है इसका आंसर। इसी पार्ट का सातवां सवाल है x square minus two x minus three upon में x square minus x minus में टू। एक बार फिर से मैं इस सवाल को रिपीट कर देता हूँ। सोल्यूशन एक्स स्क्वायर माइनस में two x minus three upon में एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और माइनस में टू। ये दोनों क्वाड्रेटिक फैक्टर है एक्सप्रेशन से। क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन को सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, मिडिल टर्म को ब्रेक करेंगे। ऊपर वाले की मिडिल टर्म है टू एक्स, टू एक्स को ब्रेक इस तरह करेंगे, प्लस माइनस करें तो माइनस के टू एक्स बन जाए और मल्टीप्लाई करें तो फर्स्ट और लास्ट का प्रोडक्ट बने। और इसी तरह नीचे वाले को भी ब्रेक करेंगे, तो इस टू एक्स को मैं ब्रेक करूंगा माइनस थ्री एक्स और प्लस एक्स में। देखें थ्री एक्स माइनस के एक्स प्लस का, अगेन इसको सिंप्लीफाई करें तो माइनस के टू एक्स होंगे और मल्टीप्लाई करें तो फर्स्ट और लास्ट का प्रोडक्ट बनेगा। इसी तरह इसका जो मिडिल टर्म है इसमें एक्स है, इसको मैं ब्रेक करूंगा minus two x plus x और माइनस का टू सेम। ब्रेक करने के बाद हम क्या करते हैं, ये दो वैल्यूज़ अलग और इन दो वैल्यूज़ को अलग करेंगे। यहाँ से क्या चीज़ कॉमन है, एक्स, एक्स स्क्वायर से एक्स कैंसिल होगा, एक्स बचेगा, एक्स एक्स कैंसिल होगा, बाकी थ्री बचेगा। और इन दोनों में से देखेंगे कुछ भी कॉमन नहीं, जहाँ कुछ भी कॉमन ना हो तो वहाँ पर वन कॉमन होता है, या प्लस का या माइनस का। साइन पे डिपेंड करेगा, इसकी साइन प्लस है तो प्लस का वन, अगर यहाँ पर माइनस की साइन होती तो माइनस का वन कॉमन निकाल लेते। और वन से इनको डिवाइड करेंगे, फ़र्क नहीं पड़ेगा, दोनों सेम रहेंगे। और इन दोनों में से एक्स कॉमन है, एक्स स्क्वायर से एक्स कैंसिल होगा, एक्स बचेगा, एक्स एक्स कैंसिल होगा, बाकी टू बचेगा। और इन दोनों में से कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन है, वन से डिवाइड करेंगे, फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऊपर देखें न्यूमरेटर में दोनों फैक्टर सेम है, जब दोनों फैक्टर सेम हो तो एक फैक्टर कॉमन लेंगे और जो बाहर इनको दूसरी ब्रैकेट में अंदर रखेंगे। और नीचे भी देखें दोनों फैक्टर सेम है, एक फैक्टर हम कॉमन लेंगे और जो बाहर वैल्यूज़ हैं इनको हम दूसरी ब्रैकेट में अंदर रखेंगे। अब x plus one, x plus one दोनों सेम है तो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी बचेगा x माइनस थ्री अपॉन में x माइनस टू, ये है इसका आंसर।
इसी पार्ट का आठवां सवाल है four x square plus twenty four x plus में थर्टी सिक्स अपान में थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में ट्वेंटी सेवन। ऊपर न्यूमरेटर से देखेंगे ओवरऑल फोर कॉमन है, फोर की टेबल में फोर भी आता है, ट्वेंटी फोर भी आता है, थर्टी सिक्स भी आता है, तो हम फोर को यहाँ से कॉमन निकालेंगे। फोर से फोर कैंसिल होगा, एक्स स्क्वायर बचेगा, फोर की टेबल में ट्वेंटी फोर आता है सिक्स टाइम और फोर की टेबल में थर्टी सिक्स आता है नाइन टाइम। और अपान में से देखेंगे थ्री कॉमन है, थ्री को बाहर निकालेंगे, थ्री की टेबल में थ्री आता है वन टाइम और थ्री की टेबल में ट्वेंटी सेवन आता है नाइन टाइम। कॉमन निकालने के बाद क्या करेंगे, ऊपर वाला क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन में मिडिल टर्म को ब्रेक करेंगे और नीचे वाले फैक्टर को देखें, यहाँ से डिफरेंस फार्मूला बन रहा है। तो ऊपर न्यूमरेटर को हम ब्रेक करेंगे, सिक्स एक्स को ब्रेक इस तरह करेंगे, प्लस माइनस करें तो दोबारा सिक्स एक्स हो, मल्टीप्लाई करें तो फर्स्ट और लास्ट का प्रोडक्ट यानी कि नाइन एक्स स्क्वायर बन जाए। तो इस सिक्स को हम किस में ब्रेक करेंगे, three x plus three x में, और प्लस के नाइन सेम रखें, अपान में एक्स का स्क्वायर बना हुआ है और नाइन में से थ्री का स्क्वायर बनेगा। ब्रेक करने के बाद क्या करेंगे, इन दो को अलग करेंगे, इन दो वैल्यूज़ को अलग, इन दोनों वैल्यूज़ में से x कॉमन है, x को कॉमन निकाल लें, एक्स स्क्वायर से x कैंसिल होगा, x बचेगा, x से x कैंसिल, बाकी थ्री बचेगा। और इन दोनों में से थ्री कॉमन है, थ्री से थ्री कैंसिल, x बचेगा, थ्री से थ्री, थ्री के टेबल में नाइन आता है थ्री टाइम। अच्छा, उसके बाद नीचे देखेंगे दोनों के ऊपर अलग अलग स्क्वायर है, बीच में माइनस की साइन है। जब दोनों के ऊपर अलग अलग स्क्वायर हो, बीच में माइनस की साइन हो, तो वहाँ पर हमेशा डिफरेंस फार्मूला, यानी एक दफ़ा इनको माइनस में रखेंगे और एक दफ़ा इनको प्लस में रखेंगे। ऊपर वाले देखें दोनों फैक्टर सेम है, एक फैक्टर हम कॉमन निकालेंगे और जिनको हमने बाहर रखा है उनको हम दूसरी ब्रैकेट में अंदर रखेंगे। अपॉन में थ्री सेम रहेगा, x minus sorry x minus three same रहेगा और x प्लस थ्री भी सेम रहेगा। x प्लस थ्री से x प्लस थ्री कैंसिल होगा, बाकी जो बचे वो मज़ीद सिंप्लीफाई नहीं हो रहा और ये है इसका आंसर। इसी पार्ट का क्वेश्चन नंबर नाइन है y plus z into y square minus two y z plus में जेड स्क्वायर अपान में वाई स्क्वायर प्लस में वाई जेड। अब y प्लस जेड यहाँ पर सेम रख देते हैं और इसको आप कंपेयर करेंगे किसी फॉर्मूले से, कंपेयर हो रहा है, कौन सा फॉर्मूला इस पे मैच हो रहा है, a square minus two a b plus b square बराबर है ए माइनस बी का होल स्क्वायर।
आप कंपेयर करें, ए स्क्वायर की जगह पर वाई का स्क्वायर बना हुआ है, बी की जगह पर जेड का स्क्वायर। तो इस फॉर्मूले में जहां ए होगा वहां पर हम वाई रखेंगे और जहां बी है वहां पर जेड रखेंगे। तो ए की जगह पर वाई और बी की जगह पर जेड का होल स्क्वायर अपान में देखें दोनों में से वाई कॉमन है तो वाई कॉमन निकालते हैं, वाई स्क्वायर से वाई कैंसिल होगा, बाकी वाई बचेगा, वाई से वाई कैंसिल होगा, बाकी जेड बचेगा। कॉमन निकालने के बाद ये दोनों फैक्टर सेम है तो कैंसिल हो जाएंगे और बाकी जो बचेगा that is called simplest form या लोवेस्ट फॉर्म। यह है इसका आंसर।